नमस्कार, मैं डॉक्टर अमित गोयल कंसल्टेंट यूरोलॉजी and किडनी ट्रांसप्लांट, Narayana super speciality hospital गुरुग्राम। आपको आज प्रोस्टेट के एनलार्जमेंट के बारे में कुछ आपके साथ डिस्कशन करेंगे। Prostate benign enlargement of prostate क्या है? जैसे जैसे मन आदमी की एज, सबसे पहली चीज़ तो प्रोस्टेट ग्लैंड सिर्फ मेल्स में पाया जाता है और इसकी जो लोकेशन है वो है ब्लैडर के जस्ट नीचे एक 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 अखरोट से भी छोटे साइज़ का ये ग्लैंड होता है जिसके थ्रू पेशाब की नली बाहर निकलती है। पेशाब की थली नली इसके थ्रू निकलती है बाहर और अगर कभी भी इसका एनलार्जमेंट हो जाता है तो ये पेशाब की नली के ऊपर दबाव देने की वजह से सिम्टम्स कॉज करता है और पेशेंट को कंप्लेंट्स होना शुरू हो जाती है। तो अब जो ये जो पेशाब के जो ये प्रोस्टेट के एनलार्जमेंट की वजह से जो प्रॉब्लम्स होती हैं, ये नॉर्मली पचपन, पचास से पचपन की उम्र के दरमियान शुरू हो जाती है। अराउंड थर्टी थ्री परसेंट लोग यानी एक तिहाई लोगों को ये सिम्टम्स, कुछ कुछ सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं पेशाब से रिलेटेड और अराउंड 85 इयर्स की एज तक 90 परसेंट लोगों के अंदर में ये सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं। अब इसमें जब पेशाब की, इसमें कॉम्प्लिकेशंस क्या होती हैं, पेशाब की जो जब ये गदूद बढ़ जाता है तो इससे क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं? तो कॉम्प्लिकेशंस में पेशाब का अटक जाना सबसे पहली कॉम्प्लिकेशन है, जो कि पूरी तरह से पेशाब का बंद लग जाता है मरीज़ को और ऑब्वियसली फिर पेन होता है, पेशेंट को कैथेटराइजेशन कराना पड़ता है। और पेशाब के बंद लग जाने की वजह से या पेशाब प्रॉपर पूरी तरीके से ना होने की वजह से पेशाब की थैली फैलनी शुरू हो जाती है, जिस जिसकी वजह से ब्लैडर फेलियर होने की संभावना रहती है। जिसके साथ साथ ऊपर जो किडनी से जो ट्यूब ड्रेन कर रही होती है यूरेटर्स, उसके ऊपर बैक प्रेशर पड़ने की वजह से किडनी के ऊपर भी सूजन आनी शुरू हो जाती है और जिससे किडनी फेलियर होने का भी चांसेस रहता है। इसके अलावा क्योंकि पेशाब पूरी तरीके से क्लियर नहीं हो रहा है, इसकी वजह से ब्लैडर में infection, recurrent infection, urinary tract infections बार बार होना शुरू हो जाते हैं, ब्लीडिंग होने की शिकायत हो सकती है और अन्य कई तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। तो पेशेंट को जैसे ही कुछ सिम्टम्स ऐसे लगते हैं, ही शुड गेट ट्रीटेड, एक ट्रीटमेंट डॉक्टर के पास जाके ट्रीटमेंट ले लेना चाहिए। तो इसमें सिम्टम्स जो पेशेंट को महसूस होते हैं वो ये होते हैं कि पेशेंट को पेशाब के फ्लो में अटक, पेशाब का फ्लो अटक के आना शुरू हो जाता है, या पेशाब पहले अगर दूर पैर से काफ़ी दूर गिरता था तो वो पैरों के पास गिरना शुरू हो जाता है या बूंद बूंद करके गिरना शुरू हो जाता है। पेशाब का जो शुरुआत करने का जो टाइम है वो बढ़ जाता है।
पेशाब जल्दी जल्दी आना शुरू हो जाता है किसी किसी को कि पेशाब करके आए, वापस आए, इतनी देर में फिर से पेशाब का प्रेशर आना शुरू हो गया। पेशाब करने के बाद ऐसा महसूस होता है कि पेशाब की थैली प्रॉपर खाली नहीं हुई है, फिर से दोबारा जाने के लिए अर्ज हो रही है पेशेंट को। या फिर रात को ऐसा हो सकता है कि उनको कई बार उठना पड़े, दो से तीन बार, चार बार, पाँच बार, कई बार दस दस, बारह बारह बार भी लोगों को पेशाब करने के लिए रात को उठना पड़ता है। इसके अलावा ब्लीडिंग की शिकायत हो सकती है पेशेंट को। और पेशाब का जब भी प्रेशर लगता है तो वो उसको कंट्रोल नहीं कर पाते, इसकी वजह से यूरिन की लीकेज की संभावना रहती है, लीकेज की प्रॉब्लम पेशेंट को हो सकती है। तो इस तरह के कोई भी अगर आपको सिम्टम्स आते हैं तो उसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। It is better to take opinion from a urologist. अब हमारे पास इसमें कई तरीके के ट्रीटमेंट हैं, जिसमें कि दवाइयों से ट्रीटमेंट है, लेज़र से ट्रीटमेंट है और जो कन्वेंशनल सर्जरी हम लोग करते थे वो सब हमारे पास ट्रीटमेंट में है। मेडिसिन इनिशियल और जो जो सिम्टम्स लेके आते हैं अराउंड 50 परसेंट सिक्सटी परसेंट लोग सिर्फ मेडिसिन से ही इलाज करने से उनका ट्रीटमेंट हो जाता है। और जो लोग ट्रीटमेंट करने के बाद भी जिनको बेनिफिट नहीं होता वो ऐसे वाले मरीज़ों के लिए हमारे पास सर्जरी का बहुत अच्छा ऑप्शन है, जिसमें कि हम कन्वेंशनल टी यू आर पी कर सकते हैं। और इसके अलावा हमारे पास एक लेज़र टेक्निक से, से भी सर्जरी होती है प्रोस्टेट की, जिसमें कि हम अंदर का रास्ता पेशाब के रास्ते से ही जाके पेशाब अंदर का रास्ता खोल देते हैं, जिससे कि पेशाब का फ्लो पेशेंट को अच्छा है। लेज़र एक न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इसके अंदर हमें हमारा एडिशन हुआ है, जिसमें कि ब्लीडिंग बिल्कुल ना के बराबर होती है और ये बहुत ही सेफ़ उन लोगों के लिए है जो पेसमेकर्स पे हैं या जिन लोगों के अंदर में किडनी का कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, जिनके अंदर क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है, और ओल्ड एज पेशेंट्स के लिए ये बहुत ही बहुत ही सेफ़ मेथड है और बहुत ही डॉक्टरों के द्वारा बहुत ही पसंदीदा डॉक्टरों का तरीका है ये लेज़र से सर्जरी करना। धन्यवाद।